लक्ष्मी पूजन के दूसरे दिन मंगलवार को शहर आंशिक सूर्य ग्रहण का साक्षी बना। शाम चार बजकर उनचास मिनट पर ग्रहण आरंभ हुआ, जो पाँच बजकर बयालीस मिनट तक चला। सर्वाधिक अट्ठाईस फीसदी ग्रहण शाम पाँच बजकर उनचालीस मिनट पर दिखा। सूर्य ग्रहण के मद्देनजर कल दिन में मंदिरों के पट बंद रहे। इस दौरान करीब एक हजार लोगों ने रमन साइंस सेंटर में यह अद्भुत नजारा देखा।
रमन साइंस सेंटर के प्लेनेटोरियम के तकनीकी अधिकारी महेंद्र वाघ ने बताया कि सूर्य ग्रहण के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए केंद्र ने 10 दिन पहले से इसका मॉडल प्रस्तुत किया था। नागपुर में आंशिक सूर्य ग्रहण ही दिखा। पाँच बजकर उनचालीस मिनट से पाँच बजकर बयालीस मिनट तक सर्वाधिक 28 फीसदी ग्रहण रहा। ऐन दिवाली के पर्व पर हुए इस सूर्य ग्रहण को लेकर नागरिकों में काफी उत्सुकता दिखी। नागरिक यह नजारा देखने बड़ी संख्या में सेंटर पहुंचे। केंद्र के अधिकारियों ने टेलीस्कोप के माध्यम से स्क्रीन पर ग्रहण को लेकर जरूरी जानकारी दी। कई लोगों ने सोलर ग्लास एवं वेल्डिंग ग्लास के माध्यम से सूर्य ग्रहण को देखा। इस दौरान सूर्य की ओर सीधे और सादे चश्मे से नहीं देखने के निर्देश दिए गए ताकि आंखों पर कोई असर नहीं हो। नागपुर से BCN news के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।